चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। आज हम आपको चार्ट के माध्यम से बताएंगे मंगल चंद्रमा के अंतर्गत गोचर फल कैसा करेगा। ध्यानपूर्वक देखिएगा, क्योंकि ये समय कीमती है और मैं ये समय आपको जो दे रहा हूँ आपको कुछ बताने का प्रयास मेरा है, तो इसलिए अपना अनमोल समय मेरे साथ अनमोल समझिएगा। आइए जानते हैं एक चार्ट के माध्यम से, चूँकि आपके सामने चार्ट है, वैसे वृष लग्न का चार्ट मैंने ले लिया है। मंगल चंद्रमा से किन किन स्थानों पर शुभ देता है फल और किन किन स्थानों पर अशुभ फल देता है। तो जब चंद्रमा, मान लो जहां भी चंद्रमा बैठा होगा, चाहे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, हम उसे मुख्य पृष्ठ पर रखेंगे, जैसे दो पर रखा हुआ यहाँ पर हमने चंद्रमा। अब यहाँ चंद्रमा दो पे है, ठीक चंद्रमा लग्न से गोचरवश मंगल कहाँ कहाँ अच्छा होता है? तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में मंगल शुभ देता है फल, बाकी इसका फल अशुभ बताया गया है। कैसे, आइए देखते हैं। चंद्र लग्न में यदि गोचरवश मंगल हो जाए, यानी मंगल चंद्रमा के साथ, तो उस समय कार्य सफल नहीं होते। ऐसा व्यक्ति ज्वर, व्रण, घाव, जख्म, चोट, मोच से कष्ट पाता है। अग्नि, जहर और हथियार से शरीर को कष्ट प्राप्त होता है, क्योंकि मंगल अग्नि तत्व स्वरूप है। और बवासीर आदि रोगों से पीड़ा होनी चाहिए होती है। स्त्री को भी ज्वर, बुखार आदि से कष्ट होता है। दुर्जनों के से के साथ जो है ना कष्ट मिलता है, बेमतलब में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, यात्रा में दुर्घटनाएं होती हैं और भी कई प्रकार के उपद्रव मंगल की वजह से हो जाते हैं। अर्थात चंद्रमा के साथ मंगल यदि लग्न में होगा तो। अब चंद्रमा से दूसरे घर में यदि गोचरवश मंगल चला जाए तो बल की हानि होती है। हालांकि ये धन का घर है, पराक्रम जो है अपने कुटुंब का घर है, मुख का घर है, खान पान का घर है, इसलिए यहाँ पर जब चला जाए मंगल गोचरवश दूसरे घर में जिस महीने में हो, तो कार्यों में असफलता प्राप्त होती है। दुष्ट मनुष्य, चोरों आदि से, अग्नि आदि से नुकसान, पीड़ा होती है, धन बे होने का ज़्यादा खतरा होता है और ऐसा ज़्यादा कठोर वचन बोलता है। राज्य की ओर से भी इसको दंड मिलने की संभावनाएं बन जाती हैं।
शरीर में पित्त की अधिकता के कारण प्रायः शारीरिक कष्ट बना रहता है। ठीक है, अब चंद्रमा से अगर मंगल तीसरे घर में गोचर वश होगा तो जातक का साहस बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ का मंगल कारक है और उसके शत्रु पराजित होंगे। धातुओं से धन की प्राप्ति होगी, निज प्रभाव में वृद्धि होती है, राज्य कर्मचारियों या राज्य की ओर से सहायता प्राप्त होती है, तर्क शक्ति बढ़ती है और धन की संवर्धिति होती है, बढ़ोतरी होती है। इसी प्रकार से अब चंद्रमा अगर लग्न में है और चौथे स्थान पर मंगल चला जाए चंद्रमा से, तो शत्रुओं की वृद्धि होगी। अपने मित्रों स्वजनों के द्वारा विरोध, मातृपक्ष से कष्ट, धन और उपभोग्य वस्तुओं की कमी होती है, खान पान की कमी भी आ जाती है कई बार। जमीन जायदाद की समस्याएं खड़ी हो जाती हैं, लड़ाई झगड़े खड़े हो जाते हैं, पड़ोसी पड़ोसी लड़ जाते हैं, घरेलू जीवन का सुख कम होता है, ज्वर, छाती के रोग, रक्त विकार से उत्पन्न होने वाले रोगों से, बीपी से, फेफड़ों की तकलीफों से पीड़ा होती है। जातक के मान सम्मान में कमी आती है। सर्वसाधारण से भी प्रायः विरोध रहता है, कोई अपना भी है ना घर का, वो भी आपका विरोधी हो जाएगा। माँ को कष्ट मिलता है, स्वयं के मन में हिंसा और क्रूरता की भावना जागृत होती है और व्यक्ति भयभीत भी रहता है, पुलिस आदि से भी भय लगता है और पशुओं से भी इस व्यक्ति को चोट लगने का भय रहता है। जब चंद्रमा से चतुर्थ मंगल जाए और मंगल जाए जब पंचम चंद्रमा से गोचरवश, तो धन और स्वास्थ्य का नाश होता है, संतान बीमार रहती है। अन्य पाप प्रभाव भी होंगे तो संतान की मृत्यु भी हो जाती है, कई बार एबॉर्शन वगैरह देखे गए हैं। मन पाप कर्मों की ओर अधिक प्रवृत्त होता है, जातक के गौरव और प्रताप को विशेष धक्का लगता है, शत्रुओं से पीड़ा होती है। अब मंगल अगर छठे में हो जाए चंद्रमा से तो गोचरवश धन, अन्न, तांबा, सोना आदि की प्राप्ति होती है। शत्रुओं के ऊपर सरलता से विजय प्राप्त होती है और उनका नाश होता है। छठे घर में मंगल ठीक होते हैं। जातक के स्वयं के प्रभाव में वृद्धि होती है और मंगल छठे भाव में उच्च आदि राशि में जाएगा तो स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा, अन्यथा स्वास्थ्य दोष करता है। जब चंद्रमा से सप्तम स्थान पर मंगल गोचर बस जाएगा तो स्वजनों को मानहानि तथा शारीरिक कष्ट होता है। भोजन, वस्त्र आदि में समस्याएं आती हैं। अपनी स्त्री से कलह रहती है, क्योंकि सातवां स्थान स्त्री का स्थान है। स्त्री का स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता। भाइयों से विवाद होता है, दुख प्राप्त होता है, नेत्र विकार से पीड़ा होती है, इस सब परेशानियां आती हैं। चंद्रमा से अष्टम में मंगल जाएगा गोचरवश तो जातक परदेश में होता है, कार्य में हानि होती है, पुरुषार्थ निष्फल जाते हैं, घाव और रोग से पीड़ा होती है, गुदा अथवा उसके समीप और नेत्र में रोग होता है। आघात, दुर्घटना आदि से इस समय मृत्यु भी संभव हो जाती है। भाइयों से अनबन रहती है, पाप कर्म में भी प्रवृत्ति लग जाती है, जुआ आदि व्यसन घेरे रहते हैं, सट्टा, लॉटरी इत्यादि इस प्रकार से समस्याएं पैदा होती हैं। धन का अभाव होता है, रोजगार में बाधा उत्पन्न होती है। इसी समय में ऑपरेशन आदि के बिगड़ने की संभावना भी बनी रहती है। मनुष्य शत्रुओं से पराजित होता है, धर्म के विरुद्ध आचरण करता है तथा भाइयों से कष्ट प्राप्त करता है। ठीक है। अब जब चंद्रमा से मंगल जाएगा नवे घर में भाग्य भाव में गोचरवश, तो ऐसे व्यक्ति को अनादर प्राप्त होता है। पट्ठों के दर्द, सूखा रोग से पीड़ित हो सकता है जातक। शरीर में निर्बलता रहती है, भाग्य में ठेस लगने से धन का अभाव होता है, रोजगार में बाधा उत्पन्न होती है, ऑपरेशन आदि के बिगड़ने की संभावना बनी रहती है। मनुष्य शत्रुओं से पराजित होता है और धर्म के विरुद्ध उसके अंदर आचरण जागृत हो जाते हैं और भाइयों के साथ विवाद होता है। चंद्रमा से देखिए, ये गोचरवश हम चर्चा कर रहे हैं। चंद्रमा से जब दशम भाव में मंगल गोचर में आते हैं तो तामसिक भोजन प्राप्त होता है। शरीर में आघात आदि के द्वारा परेशानियां होती हैं, रोग होता है। किसी भी कारणवश घर से बाहर रहना पड़ता है। रोजगार में विघ्न आता ही है, बहुत ज्यादा आती हैं बेधा बाधाएं, चोरों का भय भी रहता है। लेकिन बाराही संहिता में ऐसा है कि उसके अनुसार दसम भाव में गोचरवश जाने वाला मंगल धन की प्राप्ति करवाता है और मेरे विचार में धन प्राप्ति का फल गोचर अवधि के उत्तरार्ध में यानी उतरती अवस्था में संभव है, मानना भी चाहिए। चंद्रमा से ग्यारहवें घर में, आमदनी के घर में जब मंगल होंगे गोचरवश, तो जय, आरोग्य, धन धान्य की प्राप्ति इत्यादि होती है। आमदनी में आशातीत वृद्धि होती है। भूमि आदि के लाभ का ये उपयुक्त समय रहता है। मकान के किराए की आय में वृद्धि होती है, भाइयों की वृद्धि होती है तथा व्यक्ति को उनसे लाभ भी रहता है। कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। इस प्रकार से जब चंद्रमा से बारहवें भाव में गोचरवश मंगल आएंगे तो धन का व्यय होता है तथा घर से दूर जाना पड़ता है। मनुष्य नेत्र रोग से पीड़ित होता है, भाइयों के साथ कलह रहती, अनबन होती है, मानहानि होता है। स्त्री को भी कष्ट मिलता है क्योंकि बारहवां घर स्त्री का भोग भाव है।
और उससे कलह भी रहती है, पुत्रों को भी कष्ट की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से चंद्रमा से गोचरवश मंगल की स्थिति मैंने आपके साथ बांटी, ये मैंने क्यों बताई? इसलिए कि आप इससे आसानी से गोचर देख सकें। तो बस इस वीडियो में आपको जानकारी मिली, यदि हाँ अच्छी लगी तो जरूर मुझे कमेंट करके बताएं। फिर आगे हम पुनः आपको गोचर के और विचार देते रहेंगे। लेते हैं विदा छोटे से वीडियो के साथ। नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।